Shri Ramkumar Verma.
माननीय उपसभापति जी, मेरे को इस बिल पर बोलने के लिए आपने अवसर दिया, उसके लिए धन्यवाद। The Transgender Persons Protection Rights Bill दो हज़ार उन्नीस, इसके लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी और साथ में मंत्रालय के और हमारे सदन के नेता श्री आदरणीय श्री Thaawarchand जी gehlot साहब को, मैं मंत्रालय को भी धन्यवाद दूंगा कि माननीय नरेंद्र मोदी जी का एक बहुत बड़ा एक संवेदनशीलता उनमें है। इस देश के अंदर जिनको न्याय नहीं मिला हो, देश में जो उपेक्षित रहे हो, जिनको सम्मान की आवश्यकता हो, कहीं न कहीं उनको किसी न किसी कारण से अपमानित होना पड़े हो, ऐसे लोगों के लिए, ऐसे विषयों के लिए संवेदनशीलता के साथ में, गहराई के साथ में उनका चिंतन रहा। और हमने देखा कि बीच में दो हज़ार चौदह में बनने के बाद, प्रधानमंत्री के रूप में आने के बाद, उनके नेतृत्व में सरकार ने एक के बाद एक, एक के बाद एक अनेक ऐसे निर्णय लिए जो अपेक्षित थे, न्याय के लिए अपेक्षित थे, उनको न्याय मिला। चाहे मैं इसके लिए कहूँ कि आप दिव्यांगजन की बात करें, देश के अंदर दिव्यांगजन का क्या हाल था, किस तरह की भावनाओं से उनसे देखा जाता था, क्या उनके प्रति सोच था, लेकिन जिस शब्द को भी उन्होंने कम से कम जिस शब्द के कारण उनको अपमानित होना पड़ा, उसको भी चेंज करते हुए उन्हें बहुत सारे प्रावधान और एक्ट के तहत उनको न्याय और संरक्षण का काम किया। ऐसे ही कुछ लोग जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के तहत प्रोटेक्शन मिला हुआ है, अगर किन्हीं भी कारणों से, चाहे वो संवैधानिक संविधान के अनुरूप उनको अगर संरक्षण नहीं मिला, कोर्ट के कहीं कारण से उनके साथ में कुछ इस तरह के निर्णय आया जिससे वो वंचित रहे, उन लोगों को भी, और विशेष रूप से एस सी एस टी के लोगों को और ओ बी सी के लोगों को, जिस तरह के सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए जो थे, किन्हीं कारणों से उनके अगेंस्ट में कोई बात गई, उसको भी संवैधानिक दर्जा देने के लिए पुनः संशोधन के माध्यम से उन्होंने बिल पेश किया। इसी तरह O B S C S T के साथ में चाहे वो आरक्षण का रहा हो, चाहे एट्रोसिटीज से रहा हो, इसी तरह ओ बी सी से संबंधित उनको ओ बी सी जो हमारा कमीशन और वो उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल राइट देने के लिए बिल ला करके उसको संवैधानिक मान्यता दी हुई हो। आज हम पूरे सदन को, मैं आपके माध्यम से उनको प्रधानमंत्री जी को और मंत्रालय को धन्यवाद देते हुए अवगत कराना चाहता हूं। उसी सामाजिक न्याय और उपेक्षित वर्ग था जिसके लिए आज ये बिल आया है। बिल के लिए माननीय मंत्री जी ने संक्षिप्त में भी आपको उनके किस तरह सा उस पर मंथन और चिंतन हुआ और आज इस transgender persons के लिए प्रोटेक्शन के रूप में, उनके राइट्स के प्रोटेक्शन के रूप में बिल आया। उसकी अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो मैं समझता हूं कि दो हज़ार तेरह से लेकर के और आज दो हज़ार उन्नीस तक उसके अंदर जो स्टेप बाय स्टेप, चाहे वो इलेक्शन कमीशन के कुछ मायने उनके द्वारा रिकमेंडेशंस रही हो, चाहे हमारे सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया, उन्होंने जो निर्देशित किया और जो आदेश दिए हो, चाहे प्राइवेट बिल माननीय हमारे ऑनरेबल मेंबर तिरुचि शिवाजी ने जिस तरह का यहाँ पर प्राइवेट बिल पेश किया, उसके अंदर जो महत्वपूर्ण और उनके लाभ के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए चीज़ें थी उनको ली। इतना ही नहीं, दो हज़ार सोलह में जिस तरह का ये बिल पेश किया गया उसको भी स्टैंडिंग कमेटी के माध्यम से, चूँकि मैं उस स्टैंडिंग कमेटी का भी सहभागी बना, साक्षी बना, कितना स्टैंडिंग कमेटी ने उसके लिए अध्ययन किया, न केवल उन्होंने थ्योरेटिकल किया, मंत्रालय के अधिकारियों ने तो किया ही किया, लेकिन व्यवहारिकता को देखने के लिए ट्रांसजेंडर परिवार और कम्युनिटी के लिए जाकर के विभिन्न जगहों पर जाकर के जहां पर उनकी कम्युनिटी रहती है वहां जाकर के अध्ययन किया। अध्ययन के साथ में इस कम्युनिटी के जो ऑर्गेनाइजेशन, एसोसिएशन जो बने हुए थे, चाहे वो स्टेट हमारे नेशनल लेवल पर थे, इंटरनेशनल लेवल पर थे, उनको transgender persons ही लीड कर रहे थे। मैं उसके लिए नाम लेना चाहूँगा सम्मानीय लक्ष्मी नारायण, एक उसके अंदर जो उसको लीड करती है, उनको भी साक्ष्य में बुला करके और उनके रिप्रेजेंटेटिव अन्य ट्रांसजेंडर के जो गुरु थे, उनके ऑर्गेनाइजेशन थे, साथ में ट्रांसजेंडर जिन गुरु परंपरा के तहत उनके पास में रहा करती थी, उनसे भी संपर्क कर करके प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से उनकी मानसिकता को जाना गया। और जब जाना गया तो निश्चित है कमेटी ने भी महसूस किया और जैसे सरकार और सदन ने महसूस किया गया कि हमारे transgender persons की क्या हालत है। सामाजिक पृष्ठभूमि में हम देखें, अभिशाप के रूप में जब कोई माँ अपने बच्चे को जन्म देती है, नौ महीने तक गर्भावस्था में रखने के बाद उसमें कितना अफेक्शन रहता है, परिवार की आशाएं होती हैं, लेकिन कुछ सामाजिक गलत मान्यताओं के कारण से जब जन्म लेता है और ये मालूम पड़ता है कि ये सामान्य व्यक्ति के रूप में जन्म नहीं लिया है, इसमें ऐसी विशेषता है जिनको ये सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करेगी, उसकी मानसिक पीड़ा कितनी होती थी। और होने के बाद में जो ही बच्चा का जन्म लेने के बाद में उसको परिवार और सामाजिक विसंगतियों के कारण, उनकी रूढ़ियों के कारण उसको बहुत सारा उसको पीड़ा से गुजरना पड़ता था। उन सब बातों को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह का निर्णय दिया, स्टैंडिंग कमेटी ने जो सिफारिशें की, उनको सबको आधार मानते हुए मैं आज ये बिल जो प्रस्तुत किया गया उसके लिए मंत्रालय को मैं धन्यवाद देता हूं। अभी अभी हमारे ऑनरेबल मेंबर्स ने भी कुछ कहा कि सेलेक्ट कमेटी को इसको दिया जाए। मैं इसके साथ में अनुरोध के साथ में नम्रता के साथ मैं कहना चाहूँगा कि दो हज़ार तेरह से दो हज़ार चौदह और पंद्रह और सोलह और जिस तरह का मंथन और चिंतन किया गया और transgender persons को व्यक्तिगत रूप से भी बुलाया गया, उनकी संस्थाओं को बुलाया गया, स्टैंडिंग कमेटी ने बहुत समय लेकर के उस पर एक विस्तृत अध्ययन किया गया। मैं समझता हूं कि आने इसको सेलेक्ट कमेटी के अंदर देने की कोई आवश्यकता नहीं है। आज आप बिल के अगर प्रावधानों को देखें तो आदरणीय उपसभापति जी, इसके अंदर नौ चैप्टर के अंदर इसको विभाजित किया गया है। नौ चैप्टर के अंदर तेईस इसमें सेक्शन के द्वारा और विभिन्न सब सेक्शनों में इसको विभाजित किया गया है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि हम ट्रांसजेंडर को परिभाषित कैसे करें, उसकी डेफिनेशन निश्चित नहीं थी। लेकिन इस बिल के अंदर ट्रांसजेंडर के बारे में ये था कि ट्रांसजेंडर को परिभाषित कैसे किया, किस gender में करें, जन्म के साथ में उसको किसी लिंग विशेष के साथ में फीमेल मेल के रूप में परिवार उसको घोषित करता था। लेकिन ये हमारे व्यूज आए कि जिस तरह का बचपन उसका बचपन से वो बड़ा होता है, उसके अंदर कुछ अंग में परिवर्तन आते हैं और उसकी स्वयं की फीलिंग के आधार पर उसको मेल और फीमेल जन्म में जो हम आइडेंटिटी देते हैं उससे विपरीत होता है। उसको भी ध्यान में रखते हुए और सारा ये सोचते हुए कि हम इसके अंदर जो ट्रांसजेंडर जो gender है उसके पर्सन्स हैं उनके परिभाषा के अंदर उन सारे लोगों को लिया गया जिसमें चाहे मैं नहीं कहना चाहता कि कई कई शब्द ऐसे हैं जो अच्छे नहीं लगे, चाहे वो kinner के रूप में हो, hijra के रूप में हो, चाहे और भी पांच सात शब्द इस एक्ट के अंदर जो बिल के अंदर जो प्रोविजन है उसमें दिया है, उनको सबको समायोजित करते हुए कहा जो सामान्य मानव और सामान्य बच्चा जो जन्म लेता है उसके उसके अनुरूप नहीं होकर के, सामान्य नियति के द्वारा नहीं होकर के इस तरह की विशेषता होती है, उसमें इसी तरह से शब्द आता है, उनको परिभाषित किया गया है। इसी के साथ में उसी चैप्टर फर्स्ट के अंदर इनको दिया गया। साथ साथ में चैप्टर अगर हम चैप्टर वाइज बात करें तो डेफिनेशन के अंदर उसके बाद में उनकी आइडेंटिटी, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। उनके व्यूज लिए गए, transgender persons को बुलाया गया, उन्होंने अपनी अभिव्यक्ति दी, अपनी पीड़ा दी कि हम जो ही ग्रोथ करते हैं, हमारी फीलिंग जो हम मेल कर जिसको घोषित कर चुका है परिवार, फैमिली, उसकी फीलिंग अपने आप में बदलती है। उस फीलिंग को डॉक्टर भी नहीं समझ सकता, वो स्वतः समझता है कि मेरी फीलिंग मेल की और फीमेल की है, उसको जस्टिफाई कैसे करें। इसमें बहुत सारे थे कि उसके लिए कहीं एक स्क्रीनिंग कमेटी होगी, मेडिकल बोर्ड होगा, डॉक्टर और वैज्ञानिक जिस तरह का उनका साइकोलॉजिस्ट के माध्यम से हम उसका निर्णय करेंगे। लेकिन आपने देखा इस बिल के माध्यम से जो बड़ी दुविधा थी, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को जो दुविधा थी, उसको दूर करते हुए कहा कि सेल्फ जो उसका सोच होगा, उसकी फीलिंग होगी, उसको इस बिल के माध्यम से एक्ट के रूप में प्रोविजन होगा और उसको इसमें परिभाषित किया गया है, जो चैप्टर थर्ड के अंदर दिया गया है। इसी के साथ में कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल के हमारे चौदह, पंद्रह, सोलह और उन्नीस की जो हम सब सेक्शनों को देखें, कॉन्स्टिट्यूशन ने बिना भेदभाव के न किसी लिंग का भेद होगा, न जाति का होगा, न धर्म का होगा, न किसी अलग तरह का कोई भेद के बिना हम समानता का अधिकार की बात करता है हमारा संविधान। इसी तरह कहता है कि उसके जो फ्रीडम ऑफ थॉट भी होगी वो भी अभिव्यक्ति कर सकता है। उन सबको बातों को ध्यान में रखते हुए हमने जो प्रोहिबिशन अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन वाली चीज़ जिस तरह की चैप्टर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जो आर्टिकल्स के अंदर जो मैंने बोला उसमें दिया गया है, उसको भी इसके अंदर पूरा का पूरा प्रोटेक्ट करते हुए उसमें कहा गया अगर कोई व्यक्ति इस तरह का होगा तो ये उनके लिए डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा। आइडेंटिफिकेशन का हुआ। इसी के साथ में एक समस्या थी कि कई बार उनकी जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आई स्टैंडिंग कमेटी के सामने जो ग्रुप आए, उन्होंने कहा कि कई बार ऐसा होता है हम दस वर्ष तक रहते हैं, बारह वर्ष रहते हैं, बारह वर्ष के बाद में कुछ फीलिंग चेंज होती है। फीलिंग चेंज होने के बाद में लगता है कि मैं मेल में गिना जा रहा हूं लेकिन फीमेल में होना चाहिए। इस एक्ट के माध्यम से इनमें चेंज ऑफ gender भी ऑप्शन दिया है और उसमें कहा कि अगर इस तरह का होता है सर्टिफिकेट कोई authority, D M authority certificate जारी करने के बाद में उसको ये अपॉर्चुनिटी है कि वो पुनः अपना आवेदन प्रस्तुत करते हुए उसको चेंज के लिए भी उसको ऑप्शन दिया गया है। तो मैं समझता हूं कि इस तरह का जो उनके बहुत सारी भ्रांतियां थी, विशेष रूप से transgender persons की कम्युनिटी के अंदर, उन लोगों के अंदर, उसका इसके समाधान किया गया है। साथ साथ में गवर्नमेंट के स्तर पर गवर्नमेंट क्या करे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि उनके वेलफेयर के लिए, उनके प्रॉपर रिकॉग्निशन के लिए, उनका सोसाइटी में संविधान के मुताबिक रिकॉग्निशन मिले, उनको पूरा अधिकार मिले, उसको ध्यान में रखते हुए चैप्टर फोर्थ के द्वारा वेलफेयर के लिए जो भी मेजर्स अडॉप्ट किए गए विभिन्न तरह के, उनके हर तरह के, चाहे वो रोजगार शिक्षा के अंदर हो या रोजगार के अंदर हो, हेल्थ के अंदर हो, उसके लिए भी गवर्नमेंट के लिए बाध्यता की है कि उनको आप प्रोटेक्ट करेंगे।
इसी के साथ में हम देखें उसमें कि किसी तरह से इनके साथ में किसी इंस्टीट्यूशन में जो एस्टेब्लिशमेंट है, इस तरह के पर्सन्स हैं जहाँ पर ये काम करेंगे कि उनको डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाए, उनको भी प्रतिबद्धता के साथ में इस एक्ट के अंदर चैप्टर फोर चैप्टर फाइव के द्वारा उसके अंदर विभिन्न सेक्शनों के माध्यम से ये उनको भी पाबंद किया गया है कि कोई भी transgender persons के साथ में उनको किसी भी तरह का साथ में उनको डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे, उनके साथ भेदभाव नहीं करेंगे, उनको कोई भी ऐसा कार्य नहीं करेंगे जिससे कि वो अपमानित हो, अपने आप को कहीं उनको हीनता का भाव पैदा हो। इसको देखते हुए एक ये भी इसमें प्रोविजन रखा गया है कि उसके लिए ग्रीवेंसल रिड्रेसल सेल हो, ऐसा सेक्शन उसके अंदर इंस्टीट्यूशन के अंदर या जहाँ पर भी सोसाइटी में वो काम करते हैं, जिससे कि इमीडिएट एक नोडल ऑफिसर के रूप में ग्रीवांसेज को डील करने वाला एक ऑफिसर के रूप में एक ऑफिसर अपॉइंट हो और ऑफिसर उसका रिड्रेसल करेगा, इसका भी इसके अंदर प्रोविजन रखा गया है। इसी के साथ में अभी ऑनरेबल मेंबर्स ने कुछ कहा था, लेकिन इसमें स्पष्ट कहा गया है कि उसको पेरेंट्स के परिवार के साथ में रहने का हक है, अधिकार है। उसको भी चैप्टर फिफ्थ के अंदर विभिन्न सेक्शनों के अंदर दिया गया है कि वो परिवार के साथ में रहेगा, बाध्यता के साथ में उसको परिवार से अलग नहीं कर सकते, उसके परिवार के भाई हो, दूसरे और भी रिश्तेदार हो, उसको भी प्रोटेक्शन के साथ में काम किया गया है। इसी के साथ में एजुकेशन, सोशल सोसाइटी, सिक्योरिटी और हेल्थ के लिए और सारा का सारा जो सिस्टम है, जिस तरह से हम उसको कैसे अपलिफ्ट करें, उसका अपलिफ्टमेंट कैसा हो, व्यक्ति सामान्य व्यक्ति के का साथ साथ में उसका हो, उन सबको प्रोटेक्शन सेक्टर सिक्स के अंदर भी इसमें तेरह से और पंद्रह सेक्शनों में इसको बड़े विशिष्ट और विस्तृत दृष्टि से इसको मेंशन किया गया है। इतना ही नहीं, अगर इसके बावजूद भी किसी तरह का ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को, ट्रांसजेंडर व्यक्ति को और उनके हितों के और कहीं कुठाराघात होती है, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई एसोसिएशन इस तरह की अपील करती है, उसका समाधान कैसा हो, समय समय पर उनके लिए वेलफेयर के लिए, उनके जीवन यापन के लिए, उनको अपलिफ्टमेंट करने के लिए, उनके कहीं न कहीं संशोधन हो, इसलिए एक national council for transgender persons को भी एक गठित करने का इसमें प्रावधान दिया गया है। जब गठन का प्रावधान दिया गया तो आप देखेंगे कितना एक विस्तृत उसके अंदर गठन का प्रोविजन किया गया है, किसी भी पार्ट को नहीं छोड़ा गया है। उसमें मिनिस्ट्री अपने आप में इन्वॉल्व रहेंगे, वहाँ पर जो कैबिनेट मिनिस्टर होगा वो होगा, स्टेट मिनिस्टर होगा, उसके साथ में Human Rights कमीशन के लोग होंगे, इसके साथ साथ में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो ऑफिसर्स हैं और मिनिमम ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल से कम कोई होगा नहीं, सेक्रेटरी भी होगा, उसके लिए उसमें नॉमिनेट और सदस्य के रूप में कार्य करेंगे। इतना ही स्टेट गवर्नमेंट के भी रिप्रेजेंटेशन होंगे और पूरा का पूरा देश के उसको चार और हिस्सों में बांटते हुए रोटेशन को भी प्रतिनिधित्व मिलेगा। मैं समझता हूं कि इतना विस्तृत जो हमारा ये बिल पेश हुआ है, इसके तहत जो एक्ट का निर्माण होगा निश्चित ही देश के अंदर जो ट्रांसजेंडर की कम्युनिटी का एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं आ रहा, लेकिन लाखों की तादाद में उनको बड़ी राहत मिलेगी। इसके अंदर कुछ हो सकता है साथियों को हो को लेकिन समाधान के लिए इसके लिए कोई अगर मान लो किसी तरह का बाद में जाकर के अनुभव ये कहता है कि हमें आवश्यक हो तो उसके लिए पूरा का पूरा सरकार के लिए भी शक्तियां हैं उसमें दी गई है कि उनके वेलफेयर के लिए वो डिसीजन ले सकते हैं। जैसे हमारी नेशनल काउंसिल जो भी रिकमेंड करेगी उन चीज़ों को बहुत ही गहराई से एक्सेप्ट करते हुए इनके अनुरूप कार्य करेंगी। तो मैं समझता हूं कि ये बिल अपने आप में इतना विस्तृत बिल है कि इसको करीब करीब मैं कह दो हज़ार तेरह से लेकर के उन्नीस तक का जो समय निकला है इन्हीं को लिया। अगर हम इसको और डिले करते हैं कोई कारण नहीं लगता, हो सकता है कि साल भर लगे, छः महीने लगे, बारह महीने लगे, लेकिन निश्चित है कि उस कम्युनिटी के लिए जो बहुत सारी अपेक्षा करके बैठा हुआ है उसको न्याय की जरूरत है। पूरे भारत में उनके संगठन देख रहे हैं। मैं समझता हूं कि इस बिल ने ट्रांसजेंडर्स पर्सन जो इंडिविजुअल कैपेसिटी में उसको भी, इसके साथ में गुरु और उनके आश्रम की व्यवस्था के साथ में जिस तरह का वो रह रहे हैं उनको भी, और उनके जो लीडर गुरु के रूप में काम करते हैं उनको भी देखते हुए, और इंटरनेशनल लेवल पर भी अगर जो संगठन बने हैं उन नॉर्म्स को देखते हुए सभी को ये आज पूरा करता है। तो मैं यही कहना चाहूँगा, अनुरोध करना चाहूँगा कि इतना एक पुनीत कार्य भारत सरकार के और मंत्रालय ने जो किया है और उसमें सब लोग हम शामिल हैं। स्टैंडिंग कमेटी के माध्यम से मैं कहूँ कि मिन्नी एक हम उसको पार्लियामेंट बोलते हैं, जिसमें विभिन्न मतों से शायद ऑनरेबल हमारे तिरुपति शिवा भी उस कमेटी में थे, ऐसा मेरे को ध्यान है। लेकिन उस तरह के अगर व्यूज आए हैं, सारा कुछ है, तो उससे नहीं लगता कि इसको और भी डिले किया जाए। तो मैं उन ट्रांसजेंडर लाखों के हित में देखते हुए और जो हमारी एक्सरसाइज है उसको देखते हुए अनुरोध के साथ में इसका पक्ष में मैं खड़ा हुआ हूँ। अंत में सभी से अनुरोध करता हूं कि इसमें बिना विवाद के सर्वसम्मति से पास होगा तो बहुत बढ़िया मैसेज जाएगा। और माननीय नरेंद्र मोदी जी को और भारत सरकार के मंत्रालय को मैं पुनः बहुत सारे धन्यवाद, शुक्रिया अदा करता हूं, जो ऐसे व्यक्तियों के लिए हर तरह का प्रयास करते हुए उसको कार्य रूप में परिचित करते कार्य रूप में परिणित करते हुए उनको न्याय दिलाते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
धन्यवाद।